दबंगों के द्वारा एक परिवार पर जान लेवा हमला किया गया आपको बता दे कूर्व में भी दबंगों के द्वारा पीड़िक परिवार को जान से मारने की धमकिया दे गई थे मत्रा के थाना बल्देव छेतर के गाउं आंगई में दबंगों ने घर में घुसकर मारपीट की वहीं दबंगों ने फरसे से वैक्ति पर जान लेवा हमला किया इससे वैक्ति का हाथ कट गया थाना बल्देव के गाउं आंगई में गाउं के चंदरवीर सन ओफ जगदीश ने सुबह करीब आठ बजेर राम निवास सन ओफ शिव कुमार शर्मा के साथ घर में घुसकर मारपीट कर दी मारपीट के दोरान चंदरवीर ने राम निवास पर फरसे से जान लेने की नियत से हमला किया जिससे राम निवास ने अपना बचाव किया तो फरसे से राम निवास का हाथ कट गया घायल राम निवास को परिजन इलाज के लिए जिलास पता लेकर पहुंचे पीरित परिजनों ने जानकारी देते हुए बताया कि कुछ दिन पहले गाम के वेक्ति चंदरवीर सन नौफ जगदीश के द्वारा हमारे घर से चोरी की गई थी जिसकी हमने थाने में शिकायत की थी तो चंदरवीर ने हमें जान से मारने की और देख लेने की धमकी दी जिसका मौका पाकर आज सुबह करीबन आट बज़े चंदरवीर ने अग्यात लोगों के साथ मिलकर घर में घुसकर हमारे साथ मार पीट की वह चंदरवीर ने जान से मारने की नियत से राम निवास शर्मा पर फरसे से हमला किया फरसे से बचाव करने में राम निवास शर्मा ने अपना हाथ आगे किया तो हाथ में फरसा लगने से राम निवास घायल हो गया मारपीट की सूचना पुलिस को दी गई मौके पर पहुंची पुलिस ने चंदरवीर को गिरफतार कर थाने ले आई वह उचित कारवाही में जुट गई ललेत उपाद्धिया मतरा समाचा 24 मेरा नाम सुच मारा साथ कहां के रहने वाले हो? इसने पहले हमारी चोडि की हमने इसके नाम शापण का मने शाठ का रहने वाला और आज उसने जब भी समय आया है तो हमला की वाए गर में घृत खेस में बारा बांक मारने के बाद इसने आध कर दिया तो हाथ माथ कड़ गया अश्का प्लब बॉलस पकड ले गई हाँ क्या नाम है जब ithável के रहने वाले हैं कहां के रहने वाले ऊंद्ध में वाले है पर फ When you innocent गजडना कई कर ऐा Hadnčht इंद्ध में कहां के लिए अमला किया है किस् लिए किस बात के लिए इंद्ध आमला किई आ पच्छिस तारिकों मेरी सिस्टर की साधी थी हम सभी लोग साधी में थे तो घर पर चोरी करी थी इसने हमारे घर से एक कुम्तर ले जम पाइप और पांच बोरी लाया और दो बोरी गेऊं चुडाई हमने उससे कुछ बोला तो आज घर पर आके हमला किया बांक से और गर्द पुलस को सूचना दी पुलस आगे थी पुलस आगे थी उसको ग्रफ्तार कर दिया लोग ग्रफ्तार कर लिए गया है कि अब कर दिया है